Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम लोग करंट की डेफिनेशन और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। करंट की जो फ्रेंड डेफिनेशन होती है वो होती है electric current is the time rate of change of charge measured is ampere. अगर मैं हिंदी में बात करूं तो फ्रेंड जो करंट की डेफिनेशन है वो है आवेश परिवर्तन की समय दर को Electric Current कहते हैं, जिसे एम्पियर ए में मापा जाता है। फ्रेंड अगर मैं इसकी एक और डेफिनेशन की बात करूँ तो फ्रेंड वो होती है electric current is the rate of flow of electron in a conductor, means किसी चालक में इलेक्ट्रॉन्स की प्रवाह की दर को Electric Current बोलते हैं। फ्रेंड अगर मैं इसके फार्मूले की बात करूं तो देखिए फ्रेंड फार्मूला होता है the relationship between current I charge Q and time T is I बराबर D Q upon D T. इसका मतलब क्या है फ्रेंड, देखिए आवेश के आवेश परिवर्तन की समय दर को बोलते हैं Electric Current. वही मैंने यहाँ पे लिखा है आवेश परिवर्तन की समय दर, या फिर electric current is the time rate of change of charge. वही देखिए फ्रेंड, वही फार्मूला भी यही आपको बता रहा है कि आई बराबर D Q upon D T. ठीक है, अगर आपको इन दोनों डेफिनेशन में आपको जो डेफिनेशन इजी लग रही है वो आप याद कर सकते हैं, है ना। ये डेफिनेशन भी ठीक है, electric current is the rate of flow of electrons in a conductor. अब फ्रेंड बात करते हैं इसकी यूनिट। देखिए फ्रेंड जो करंट की जो एसआई यूनिट होती है वो फ्रेंड होती है एम्पियर। ठीक है, मैंने यहाँ पे लिख भी दिया है the SI unit of electric current is ampere. अगर फ्रेंड्स आपसे कोई पूछे what is the definition of one ampere, तो आप फ्रेंड्स क्या बताएंगे? आप बताएंगे if one coulomb of charge flow through a conductor in one second the current flowing through the conductor is known as one ampere. Friend इसका मतलब क्या हुआ, अगर one coulomb of charge flow हो रहा है थ्रू ए कंडक्टर वन सेकेंड में, तो उस कंडक्टर के अंदर जो करंट फ्लो होगा उसको फ्रेंड बोलेंगे वन एम्पियर। ठीक है, या फिर मैंने उसको हिंदी में लिख दिया है एक एम्पियर विद्युत धारा की एक इकाई है जो प्रति सेकंड एक कूलाम प्रवाह के बराबर होती है। या फिर एक और डेफिनेशन की बात करें तो फ्रेंड हो जाएगी वह आवेश की मात्रा जो कि एक एम्पियर द्वारा एक सेकंड में विस्थापित किया गया हो। ठीक है, अगर मैं इसके फार्मूले की बात करूँ तो फ्रेंड क्या हो जाएगा, एक एम्पियर बराबर one coulomb divide by one second, मतलब एक कूलाम का जो आवेश है वो एक सेकंड के लिए अगर किसी कंडक्टर में फ्लो होता है तो उस कंडक्टर में जो करंट की जो वैल्यू होगी वो फ्रेंड क्या होगी, वन एम्पियर। तो वन एम्पियर बराबर क्या हो गया, one coulomb upon one second. Friend I hope आपको करंट के बारे में आइडिया हुआ होगा, करंट की डेफिनेशन क्या होती है, उसका फार्मूला क्या होता है, वन एम्पियर की डेफिनेशन क्या होती है। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.